इसको मैं आपको दिखा देता हूं शनि की साढ़ेसाती के बारे में कैसे हम लोग देखते हैं और कैसे उसकी भविष्यवाणी करनी चाहिए।
जी। एक्चुअली मैं थोड़ा सा पिछले एक महीने ना बिजी रही सर, तो वो ड्यूटी आवर्स और उनके चक्कर में तो स्टडी पूरी तरह से हो नहीं पाई।
हम्म, कोई बात नहीं, रिकॉर्डिंग्स देख लीजिएगा आप, है ना, ठीक है ना, क्योंकि अभी हम एक क्लास प्रैक्टिस क्लास करेंगे, उसके बाद एक क्लास आपके डाउन जो भी डाउट्स होंगे सारे, वो सारे डाउट्स हम लोग लेंगे।
हाँ जी, हाँ जी। जी। जी जी।
और मैं आप ये मैं तो ये बल्कि ये कहूंगा आपसे कि आप काफी अच्छी चली हैं astrology में, समझा है। आप टेरो कार्ड भी सीखिए, टेरो कार्ड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टेरो कार्ड जो है बहुत सिंपल है और जितना टाइम आपने इसमें लगाया इससे आधे टाइम में आप टेरो कार्ड सीख जाएंगे और उसकी प्रेडिक्शन बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंट होती है टेरो कार्ड की।
जी।
तो सोचिए, उसको भी कोशिश कीजिए, अगर सीखना हो तो अंजलि से आप बात कर लीजिएगा, वो आपको सब चीज बता देगी। खैर, हम आते हैं शनि की साढ़ेसाती पे।
जी ठीक।
ये बड़ा मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय है शनि की साढ़ेसाती।
जी।
लोगों में बड़े बड़े भ्रम पैदा होते हैं इसको लेके कि भाई बहुत दुख देने वाली होती है, कोई कहता है कि आप कोई व्यार नार्य करने वाली होती है, मतलब तरह तरह के इसके लिए लोगों के विभिन्न मत होते हैं शनि की साढ़ेसाती के। तो क्या है एग्जैक्टली? तो आप इसको ये समझिए कि शनि की साढ़ेसाती दो ग्रहों से मिलकर बनती है, एक शनि से और एक चंद्रमा से। शनि एक राशि में ढाई साल रहता है, ये हम जानते हैं। जो भी हम हमें जितने ग्रहों का पता है कि जैसे गुरु है वो एक राशि में एक साल रहता है, राहु केतु एक राशि में डेढ़ साल रहते हैं, मंगल एक राशि में फोर्टी फाइव डेज रहता है। इसी प्रकार से शनि देव जो हैं वो एक राशि में ढाई साल रहते हैं। तो ये हमको मालूम होना चाहिए। दूसरी चीज कि शनि किस चीज के कारक हैं, ये शुरू में हम लोगों ने पढ़ा था कि शनि दुख के कारक हैं, भय के कारक हैं, अपमान के कारक हैं और कठिन परिश्रम के कारक भी शनि है। शनि कठिन परिश्रम बहुत करवाते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि शनि का जब ग्रह आता है या साढ़ेसाती आती है तो आदमी थोड़ा दुखी भी होता है, कुछ उसका अपमान भी हो सकता है और उसका श्रम जो है वो बढ़ जाता है। उसको जो चीजें प्राप्त होती हैं वो बहुत कठिन श्रम करने से प्राप्त होती हैं, आसानी से प्राप्त नहीं होती। ये चीज होती है। और जैसा कि मैंने कहा कि ये दो ग्रहों का मेल है, दूसरा ग्रह कौन सा है? चंद्रमा। चंद्रमा क्या है? वो मन का कारक। तो शनि हमारा दुख का कारक हुआ, भय का कारक हुआ, अपमान का कारक हुआ, कठिन परिश्रम का कारक हुआ, और चंद्रमा मन का कारक है, क्योंकि इसका सारा इफेक्ट मन के ऊपर पड़ता है।
आ, साढ़े सती दो आ, दो ग्रहों का कारक है। साढ़े सती।
साढ़ेसाती दो ग्रहों से मिलके बनती है, शनि से और चंद्रमा से।
जी जी।
ठीक है,
जी।
मतलब कहने का यह है कि इस साढ़ेसाती में जब भी हम साढ़ेसाती की बात करते हैं, दो ग्रहों का इन्वॉल्वमेंट होता है, एक शनि का, एक चंद्रमा का। वो कैसे इन्वॉल्वमेंट होता है मैं आपको अभी आगे बताऊंगा कुंडली के हिसाब से।
बस इतना समझिए कि शनि किन किन चीजों का कारक है, चंद्रमा किन चीजों का कारक है, और शनि एक राशि में ढाई साल रहता है। अब आगे चलते हैं। साढ़े साती में शनि को कुल मिलाकर 90 डिग्री चलना पड़ता है। 90 डिग्री कैसे? एक राशि, एक राशि की वैल्यू हमारी होती है 30 डिग्री, तो 30, 30, 60 और 30, 90, यानी तीन राशियों में शनि का जब गोचर होता है, जब शनि तीन राशियों में चलता है, तब कहते हैं कि शनि की साढ़े साती पूरी हुई। और एक राशि में ढाई साल रहता है तो तीन राशि में कितना रहा? साढ़े सात साल, इसलिए इसे बोलते हैं साढ़े साती।
साढ़े सात। हाँ।
तो साढ़े सात साल का समय होता है, इसलिए साढ़े साती से बोला जाता है। अब कैसे रहता है ये बताता हूं मैं आपको। जैसे ये कुंडली आपने देखी, ये कुंडली आप देखिए, इसमें किसी की भी जन्म कुंडली है, आपकी भी जन्म कुंडली हो सकती है, आप अपनी जन्म कुंडली को चेक कर सकते हैं और देखिए चंद्रमा कहाँ बैठा है आपकी कुंडली में। इस कुंडली में चंद्रमा बैठा है बारह नंबर राशि में, मीन राशि में। तो साढ़े साती कब स्टार्ट होती है? साढ़े साती स्टार्ट होती है जब जब शनि जहां चंद्रमा बैठा है उससे पहले घर में आए या उसके बाद घर तक। शनि, गोचर का शनि, ये ध्यान रखना है, गोचर का शनि, ये जन्म कुंडली का चंद्रमा है आपका। आपने अपनी जन्म कुंडली ले ली और देखा आपका चंद्रमा कहाँ बैठा हुआ। फिर आप देखिए कि शनि जो आज गोचर में किस राशि में चल रहा है।
हम्म।
शनि, हाँ,
सर ये जो हाँ गोचर देखना है ना, ये इसमें भी थोड़ा है कंफ्यूजन ना।
कंफ्यूजन कुछ नहीं, वो कुंडली बना लीजिए आज की, किसी समय में की कुंडली, ऐसे आज ही कुंडली बना लीजिए अभी की, उसमें शनि आ जाएगा किस राशि में है।
हाँ। ये आज की कैसे बनाएंगे? ये तो जो जिस समय बच्चे का जन्म हुआ वो कुंडली होती है हमारे सामने।
हाँ, सॉफ्टवेयर आपके पास होता है ना, आप कोई भी टाइम, जैसे आज का टाइम डाल लीजिए, जैसे अभी का टाइम डाल लीजिए कि अभी क्या टाइम हो रहा है, अभी हो रहा है सवा पांच बज रहे हैं या पौने छह बज रहे हैं, तो आप सीधा सॉफ्टवेयर में डालिए पौने छह बजे और डेट वेट जो उसके अंदर पड़ी है आज ही की डेट रहने दीजिए और प्लेस आज का डाल दीजिए, दिल्ली जो भी डालना है हमें डाल दीजिए, तो आपके सामने एक कुंडली बनकर आ जाएगी।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
वो मतलब बताएगी कि इस वक्त जो बच्चा पैदा होगा ये कुंडली उसकी है, मतलब वो बेसिकली गोचर कुंडली है कि कैसे ग्रह कहाँ कहाँ चल रहे हैं आज की डेट में अभी।
हम्म। अच्छा। एक एक ना सर, ये जैसे एस्ट्रोसेज में से महादशा और ये सब पढ़ना भी थोड़ा सा उसमें नहीं अ, मतलब थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं।
हाँ, तो वो बता दूंगा मैं आपको, उसको न, वो दस क्लास में बता देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
तो ये इसमें बहुत सिंपल है।
हम्म।
तो ऐसे करके आप इसको लेना है कि चंद्रमा जिस घर में बैठा हो, जिस राशि में बैठा हो, उस राशि से एक राशि पहले शनि गोचर में आए, उस राशि में रहे और उस राशि के बाद एक राशि तक रहे, तो उतने टाइम साढ़े साती होती है।
हम्म। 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 हम्म।
यानी शनि जो है, चंद्रमा यहाँ बारह नंबर राशि में है, शनि जब ग्यारह नंबर राशि में आएगा गोचर में तो साढ़े साती स्टार्ट होगी, पहली ढैया स्टार्ट होगी उसकी, यहाँ आएगा तो दूसरी ढैया होगी, यहाँ आएगा तो तीसरी ढैया होगी उसकी।
अब हम्म। हाँ। हाँ। है। हाँ। उसकी। अच्छा।
तो ये जो यहाँ से यहाँ तक पूरा रास्ता कवर करेगा, यानी तीस डिग्री ये, तीस डिग्री ये और तीस डिग्री ये, नाइन्टी डिग्री, तो नाइन्टी डिग्री जो कवर करेगा वो साढ़े साती कहलाती है।
हम्म। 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 जी।
ठीक है। अब इसमें एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग ये तो देख मोटा मोटा तो खैर देखिए आपको यही याद रखना है कि चंद्रमा आपका जिस राशि में बैठा है उससे पहली राशि में जब शनि आए, उस राशि में शनि आए और उससे अगली राशि में शनि रहे तो साढ़े साती होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो मोटा मोटा याद रखना है।
हम्म।
लेकिन अगर आपसे कोई साइंटिफिकली पूछे कि भैया ये चंद्र, ये कुंडली है कन्या लगन की, सामने जो बनी हुई है आपके कन्या लगन की कुंडली में चंद्रमा आपका दस डिग्री बयालीस मिनट का है।
हम्म।
एक मिनट जरा होल्ड कीजिएगा।
जी।
हेलो, नहीं अब तो निकल गया, मैं कल बताऊंगा सुबह ग्यारह बजे। हाँ ठीक। हाँ, तो इस कुंडली में चंद्रमा दस डिग्री बयालीस मिनट का है, तो क्या हमें ये देखना है कि साढ़े साती कब स्टार्ट होगी। तो मैंने ये बताया कि साढ़े साती में टोटल ग्रह को 90 डिग्री चलना पड़ता है। ये मैं आपको मनोरमा जी केवल समझा रहा हूं, इसको आप बताने के लिए, लेकिन इसको आप अपने प्रयोग में मत लाइए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगी बहुत ज्यादा।
हाँ जी।
ठीक है ना।
जी।
आप सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि जिस राशि में चंद्रमा है उस राशि से एक राशि पहले, एक घर पहले और एक घर बाद में, और उस घर में शनि रहे गोचर का तो साढ़े साती होती है।
हम्म। हम्म। जी।
इसमें मैंने क्या समझाने की कोशिश करी है कि हम ये देखना चाहते हैं, अगर हम मैथमेटिकली निकालें बिल्कुल एक्यूरेट, तो अब हम देखते हैं कि चंद्रमा दस डिग्री बयालीस मिनट का है इस कुंडली में, मीन राशि में, तो मोटा मोटा तो हम कहेंगे तो ये कहेंगे भाई जब, जब शनि हमारा यहाँ ग्यारह नंबर राशि में आएगा तो साढ़े साती आरंभ हो जाएगी।
जी। हम्म। जी। हम्म।
<coughs> लेकिन एग्जैक्टली ऐसा नहीं है। वो ऐसा इसलिए नहीं है कि मैंने आपको बताया कि टोटल मिला के 90 डिग्री चलना पड़ता है, यहां से यहां तक पूरा ये 90 डिग्री है, 30, 30 60 और 30 90 डिग्री।
हम्म, हाँ जी। हाँ जी।
तो आप ये देखिए कि चंद्रमा 10 डिग्री का है, 10 डिग्री 42 मिनट तो ये हो गए, और ये जो हिस्सा हो गया ये 30 डिग्री का हो गया, तो 40 डिग्री 42 मिनट हो गया।
हम्म। जी। हम्म।
अब 40 डिग्री 42 मिनट को में, क्योंकि इस घर के इस तरफ 45 डिग्री चलना चाहिए, इस घर के इस तरफ 45 डिग्री चलना चाहिए।
हम्म।
अगर मैं यहाँ स्ट्रेट लाइन खींच दूं एक यहाँ 12 से लेके यहाँ तक के लिए, तो कहने का मतलब यह है कि यहाँ 45 डिग्री चलना चाहिए और इधर 45 डिग्री चलना चाहिए।
हाँ।
ये क्लियर है?
हम्म।
ठीक है। तो अब हम लेते हैं, ये लाइन हमने यहाँ डाल दी, तो 45 डिग्री इधर लेते हैं, तो 30 तो ये हो गया,
जी। हाँ। हम्म।
हम्म।
दस डिग्री बयालीस मिनट ये हो गया, चालीस डिग्री बयालीस मिनट, और पैंतालीस में से चालीस डिग्री बयालीस मिनट को घटाया तो चार डिग्री अठारह मिनट आ गया।
हम्म। हम्म।
अब चार डिग्री अठारह मिनट यानी यहां तक करीब आ गया, ग्यारह तो पूरा कवर हो गया तीस डिग्री में, चार डिग्री अठारह मिनट इसका भी कवर हो गया
हम्म। हाँ जी। हाँ, पांचवें को।
दसवें नंबर राशि का। तो कहने का मतलब यह है कि तीस डिग्री में से चार डिग्री अठारह मिनट अगर आप घटाओगे तो ये आपका आएगा पच्चीस डिग्री बयालीस मिनट।
हम्म।
यानी इसका मतलब जब शनि गोचर में मकर राशि में पच्चीस डिग्री बयालीस मिनट पे आएगा तब साढ़े साती स्टार्ट होगी।
हम्म। वहां तक रहेगा। अच्छा। हाँ, तो इसमें यानी अ, ये मकर राशि भी इंक्लूड हो गई।
मकर राशि भी इंक्लूड हो गई, लेकिन मकर राशि में बहुत आखिरी में जाके स्टार्ट हुई है।
जी।
ये देखो कि मकर राशि में ये बहुत आखिरी में जाके स्टार्ट हुई है, क्योंकि चंद्रमा की डिग्री भी कुछ ऑलरेडी है कुंडली में आपके।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो तो 90 डिग्री जब मानो, जब आप चंद्रमा जीरो डिग्री का हो, वहां पे कोई ऐसी बात नहीं है जी एक डिग्री का है, चलो मान लिया आपने कि एक घर पहले एक घर बाद में आपके साढ़े सात ही है।
हाँ,
लेकिन आपको एक्सपीरियंस के लिए और आपको बताने के लिए आपको यही मानना है जो मैंने आपको शुरू में बताया कि चंद्रमा जहां राशि में हो उससे एक घर पहले साढ़े साती स्टार्ट, उसके उस घर में साढ़े साती, उसके एक घर बाद साढ़े साती रहती है, वो फिर खत्म हो जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इतना आप याद रखिए। मैथमेटिकली मैंने आपको ये बता दिया कि चंद्रमा दस डिग्री का है तो कैसे हुआ।
हम्म। हम्म,
अब वही सिंपल चीज यहां पर हो गई कि दस डिग्री बयालीस मिनट तो ये हो गया आपका, तीस डिग्री ये हो गया,
हाँ जी। हाँ जी।
और उसके बाद चार डिग्री अठारह मिनट और चलेगा।
हाँ।
तो कहने का मतलब ये है कि शनि जो है आपका एंड कब होगी, जब शनि आपका मेष राशि में पच्चीस डिग्री बयालीस मिनट का हो जाएगा, क्योंकि दस नंबर राशि से स्टार्ट हुई है
हम्म।
पच्चीस डिग्री बयालीस मिनट से, तो मेष राशि में भी जब पच्चीस डिग्री बयालीस मिनट का हो जाएगा तब खत्म हो जाएगी।
हम्म। इसमें ए स्टैंड्स फॉर एरीज।
हाँ, एरीज में आ गया, ठीक है ना।
ठीक है।
तो ये आपको ध्यान रखना है। अब आपको मोटा मोटा सिर्फ इतना ही लेना है कि जहां चंद्र, आपकी चंद्रमा किस राशि में है मनोरमा जी?
हम्म। मेरा तो सर अभी मेरे पास है नहीं, पर बाकी है मेरे पास एक कुंडली, मैं उसका बताती हूँ।
अच्छा है नहीं, हम्म,
अ, इसका जो है चंद्रमा है एक दो अ, दो नंबर दो नंबर हो गई वृष राशि।
वृषभ राशि में। तो वृषभ राशि में है तो इसकी तो साढ़े सात ही नहीं चल रही, क्योंकि वृषभ राशि से एक राशि पहले कौन सी राशि पड़ती है?
हाँ। हम्म। अ, वृषभ से एक पहले मेष।
मेष पड़ती है। यानी शनि मेष में आए आज की डेट में,
हम्म।
ये मैं लगन कुंडली का बता रही हूँ।
हाँ हाँ, लगन कुंडली के बता रहा हूं मैं भी आपको कि लगन कुंडली में इसमें वृषभ राशि में चंद्रमा है, तो इस बंदे की साढ़ेसाती कब स्टार्ट होगी?
हम्म हम्म, अच्छा।
इस बंदे की साढ़ेसाती जब स्टार्ट होगी जब शनि मेष राशि में आएगा।
मेष में, मेष में आएगा। और आज शनि।
गोचर में। आज शनि कुंभ में है, अभी ढाई साल उसको मीन में रहना है, फिर उसके बाद वो मेष में आएगा।
हम्म। अच्छा।
तो अभी इसको चार पांच साल तक कोई चिंता नहीं है। तो मेष में जब उसका शनि आएगा तब उसकी साढ़ेसाती आरंभ होगी।
ठीक। जी।
तो मेष में रहेगा, वृषभ में रहेगा और मिथुन में जब पार हो जाएगा साढ़ेसाती खत्म हो जाएगी।
जी।
ये आपको साढ़ेसाती का हिसाब किताब रखना है, ये इंपॉर्टेंट होता है। अब साढ़ेसाती के बारे में हमें ये भी सोचना है, क्या साढ़ेसाती सबके लिए खतरनाक होती है या सबके लिए फायदेमंद होती है?
हम्म।
ऐसा नहीं है, डिपेंड करता है कि जो ग्रह आपके हैं, शनि है या चंद्रमा है, वो आपकी कुंडली में कैसे हैं, योगकारी ग्रह है या नहीं है, उनके ऊपर भी बहुत निर्भर करता है इस चीज को।
हम्म। अच्छा।
कैसे निर्भर करता है? अगर आप मेष लगन की कुंडली बनाएं
हम्म।
तो शनि आपका दसवें और ग्यारहवें भाव का स्वामी पड़ता है और चंद्रमा चौथे भाव का स्वामी आता है, क्योंकि चार नंबर राशि चौथे भाव में आएगी।
जी। हम्म।
तो इसमें से ना तो शनि के पास कोई त्रिकोण का स्थान है, ना ही चंद्रमा के पास कोई त्रिकोण का स्थान है।
जी।
वृषभ राशि ले लीजिए, वृषभ राशि में शनि के पास नवा और दसवां हाउस आएगा।
हम्म।
अगर दो नंबर से स्टार्ट होगा लगन, तो जहां नौ नंबर राशि पड़ेगी वहां कौन सी राशि आएगी?
जी। हम्म। हम्म।
दस नंबर राशि आएगी जहां नौ नंबर हाउस में, वहां से।
हम्म। हम्म। जी।
अगर वृषभ लगन है दो नंबर का, देखिए मैं आपको एक, आप कुंडली बनाइए दो नंबर लग, एक लगन की, कॉपी पेन है आपके पास?
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ जरा बनाइए।
दो नंबर वाली ना?
हाँ दो नंबर लगन की कुंडली बनाइए,
जी, बन गई।
बन गई, ठीक है। अब शनि जो है किन किन भावों का स्वामी होगा आपकी कुंडली में इसमें?
शनि की तो राशियां हैं हमारी दस और ग्यारह।
हाँ
ये हो गया हमारा सात आठ नौ और दस भाव का।
नौ दस भाव का। तो वही मैं आपसे बोल रहा हूं कि शनि जो है आपका नवे और दसवें भाव का स्वामी होगा दो नंबर की लगन में, और चंद्रमा तीन नंबर भाव का राशि स्वामी होगा,
हाँ जी। अच्छा। अच्छा, चंद्रमा तीन नंबर पे आएगा।
है ना। चंद्रमा क्योंकि चार नंबर राशि होती है चंद्रमा की, वो तीसरे भाव में आएगी।
हम्म।
तो चंद्रमा जो है वो तीसरे भाव का स्वामी होगा, शनि आपका नवे और दसवें भाव का स्वामी होगा। तो क्या यहाँ पर कोई त्रिकोण का स्वामी है? हाँ शनि है, क्योंकि शनि नवे भाव का स्वामी है,
शनि, शनि नाइन्थ में आ रहा है।
नाइन्थ में आ रहा है, ठीक है।
हाँ जी।
तो आपको ये चेक करना पड़ेगा कि जिस किसी की साढ़ेसाती चल रही है उसकी कुंडली किस लगन की है,
हम्म। जी।
और उस लगन की कुंडली में क्या शनि या चंद्रमा में से कोई एक ऐसा है जो त्रिकोण का स्वामी है।
हम्म। हम्म।
अगर है
हम्म।
तो दुख थोड़ा कम होता है, उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है।
अ, शनि अब।
क्योंकि वो, हाँ, शनि या चंद्रमा में से कोई अगर एक त्रिकोण का स्वामी हो तो वो मजबूत हो गया।
हाँ जी, शनि मजबूत हो गया।
शनि मजबूत हो गया, शनि त्रिकोण का स्वामी है तो, और चंद्रमा त्रिकोण का स्वामी है तो चंद्रमा मजबूत हो गया आपका, मन मजबूत हो गया आपका।
हम्म हम्म।
तो शनि दुख का कारण है, मन, चंद्रमा मन का कारण है। अगर आपका मन मजबूत हो गया तो उस केस में आपको वो दुख जो है इतना प्रभावित नहीं कर पाएगा ना।
हम्म, जी। एक इसमें आपने बताया था पूर्ण योगकारी ग्रह है।
हाँ, पूर्ण योगकारी तो केंद्र त्रिकोण दोनों का स्वामी हो, हम तो यहाँ त्रिकोण की बात कर रहे हैं खाली।
हाँ हाँ।
पूर्ण योगकारी ऐसा होता है जो केंद्र का भी स्वामी हो, त्रिकोण का भी स्वामी हो। जैसे वृषभ राशि में, वृषभ लगन में शनि पूर्ण योगकारी ग्रह बन जाता है।
हम्म हम्म। जी।
वो नवे भाव का स्वामी भी है जो त्रिकोण है, और वो दसवें भाव का स्वामी भी है जो केंद्र है।
जी।
तो वहां तो वो पूर्ण योगकारी बन गया। मैं तो कह रहा हूँ सिंपल त्रिकोण का स्वामी भी अगर वो बन जाए, कोई एक त्रिकोण का शनि बन जाए या चंद्रमा बन जाए, तो साढ़े साती का प्रभाव कम हो जाता है, नेगेटिव प्रभाव उसका।
हम्म हम्म। अच्छा। ठीक।
अच्छा, अब हम आते हैं, ये बाकी सारे ग्रहों का आप नीचे पढ़ लीजिए कि कौन से ग्रह में कौन सा ग्रह कौन सा भाव है।
हाँ जी।
जैसे किसी की मीन राशि है
हम्म।
तो शनि ग्यारहवें बारहवें भाव का स्वामी बनता है। आपकी कौन सी, आपका कौन सा लगन है आपको मालूम है?
मेरा, हाँ, वृष लगन है, यही जो आपने एग्जाम।
वृषभ लगन है, हाँ तो ठीक है।
हाँ जी।
तो आपके लिए साढ़े साती जब आएगी आपकी, जब भी आएगी, वो इतनी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगी आपके लिए, क्योंकि शनि जो है आपका वो पूर्ण योगकारी ग्रह है आपकी कुंडली में।
हम्म, दोबारा आएगी। जी। जी। और कर्क के लिए?
कर्क के लिए देखिए, कर्क के लिए क्या है,
हाँ।
कर्क के लिए शनि के पास सातवां और आठवां भाव होता है, वो भी केंद्र का, वो त्रिकोण का भाव नहीं है।
सातवां और आठवां। पर आठवां तो भाव अच्छा नहीं कहा जाता ना।
हाँ, आठवां भाव अच्छा नहीं कहा जाता ना, तो मतलब शनि के पास अच्छे भाव नहीं है शनि के पास।
सातवां केंद्र। हम्म।
चंद्रमा के पास पहला भाव होगा, वो लग्नेश है।
जी। हम्म।
पहला भाव तो लग्नेश हुआ ना, कर्क जिसके लगन में हुआ, तो लग्नेश होने से वो मजबूत हो गया चंद्रमा।
हाँ जी, हाँ जी। जी। ओके।
तो ऐसे इंसान को भी थोड़ा साढ़े साती की कम कष्ट होगा, क्योंकि उसका लग्नेश मजबूत हो गया, वो स्वयं मजबूत है, उसमें दुख करने की क्षमता है।
हाँ। और एक ये केंद्र में भी आ गया शनि, इसका भी कुछ रहेगा प्रभाव?
केंद्र में प्रभाव होता है लेकिन इतना नहीं, क्योंकि त्रिकोण का हो तो ज्यादा मजबूत हो जाता है।
ठीक।
ठीक है, हाँ, तो ये आपको इस तरीके से देखना है।
हम्म।
ये साढ़े साती के बारे में है, सिंपल है साढ़े साती, बहुत कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
ठीक है सर। हम्म।
इसके बाद हमारी आती है मेन चीज
हाँ जी।
कि पहले ढाई साल, दूसरे ढाई साल और तीसरे ढाई साल। बड़ा मतलब ये रहता है कि पहले ढाई साल क्या रहेगा, दूसरे ढाई साल क्या रहेगा, तीसरे ढाई साल क्या रहेगा।
हम्म
कुछ कुछ लोग कहते हैं कि जाती हुई साढ़े साती बहुत अच्छी होती है, कुछ लोग कहते हैं जाती हुई साढ़े साती में बहुत बहुत गड़बड़ होती है। आपने सुना होगा साढ़े साती के बारे में बहुत सारी चीजें ऐसी।
हम्म
तो साढ़े साती में देखिए, एक तो चीज ये है
हम्म हम्म हम्म
कि जहां जन्मकालीन चंद्रमा है आपका, उससे एक घर पहले और एक घर बाद में
हम्म, जी। हम्म।
साढ़ेसाती स्टार्ट होती है।
जी।
यानी चंद्रमा से, जन्मकालीन चंद्रमा से दूसरे या बारहवें घर में शनि आए तो साढ़ेसाती स्टार्ट है।
हम्म। अच्छा,
क्लियर है?
जन्मकालीन लग्न जो होगा चंद्रमा।
जन्मकालीन चंद्रमा, जहां आपका चंद्रमा बैठा हुआ है जन्मकालीन कुंडली में, लगन कुंडली में, उस चंद्रमा से दूसरे और बारहवें भाव में अगर शनि आता है, उस चंद्रमा से काउंट करना है आपको,
हाँ। हम्म। हाँ जी। अच्छा,
तो वो साढ़ेसाती हो जाती है।
जन्म से ही।
हाँ, तो
तो यानी कि अगर अगर चंद्रमा बैठा है दूसरे भाव में और वहीं पर दस नंबर राशि भी है धनु लगन की अगर हम बात करें।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, अगर चंद्रमा बैठा है दूसरे भाव में, ठीक है, तो दूसरे भाव में राशि कौन सी है ये आप देखिए,
हाँ। हाँ, दस नंबर।
दस नंबर राशि है।
हम्म।
तो नौ नंबर राशि में या दस नंबर राशि में या ग्यारह नंबर राशि में शनि गोचर में आएगा तो साढ़े सात स्टार्ट होगी।
हम्म। जी। जी, तीनों में से किसी में।
हाँ, तीनों में, मतलब तीनों में रहेगी। साढ़े सात साल होती है ना, ढाई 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 तीनों साल।
अच्छा, यानी नौ दस और ग्यारह तक वो रहे।
हाँ हाँ हाँ।
सर ये मैं जो अभी आपको बताया धनु लगन की बड़े बेटे की राशि है, आपको दिखाई भी थी, तो यानी इसका जो है जन्म से ही वो था।
नहीं, जन्म से नहीं था, जन्म से भूल जाइए।
हाँ।
अभी क्या है उसका धनु लगन है ना उसका, तो धनु लगन के लिए आपको शनि को कहाँ आना जरूरी है गोचर में?
हाँ जी, हाँ जी।
मैंने कहा कि धनु लगन से एक राशि पहले कौन सी राशि हुई?
हाँ। एक राशि पहले तो आठ नंबर है।
आठ नंबर हुई। यानी जब शनि आठ में हो
हाँ फिर। हम्म।
या शनि नौ में हो या शनि एक, रा, एक राशि बाद दस में हो तो साढ़े सात ही होती है।
जी। दस में। जी।
उसका ना आठ में है, ना नौ में है, ना दस में है, ग्यारह में चल रहा है तो साढ़े सात ही नहीं चल रही उसकी।
अच्छा, मतलब शनि जैसे हम ये देखते हैं ना टेबा टाइप से, ये जो हॉरोस्कोप, इसमें शनि लिखा होना चाहिए, राशि का नंबर नहीं।
हम्म। शनि आपको देखना है कि आज की तारीख में शनि किस राशि में है, उसमें नहीं देखना जन्म कुंडली में शनि नहीं देखना आपको कहाँ बैठा है।
जी। अच्छा।
आपको जन्म कुंडली में सिर्फ चंद्रमा देखना है और शनि आपको देखना है।
हम्म।
जैसे आज की तारीख में अभी शनि गोचर में ग्यारह नंबर राशि में है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
आप याद रखिए कि शनि अभी गोचर में कुंभ राशि में है और अभी छह महीने साल भर रहेगा कुंभ राशि में।
हाँ। ठीक है।
तो इतना याद रखिए आप। अब देख लीजिए कि कुंडली कैसी है, क्योंकि आज शनि ग्यारह नंबर राशि में है, आपके बेटे की राशि चंद्र राशि जो है वो नौ नंबर है, चंद्रमा उसका नौ नंबर राशि में है, तो उस पर साढ़े सात
हम्म। नहीं राशि, सर उसका लगन है धनु राशि, उसकी मकर है।
मकर है। अब अब आइए, मकर राशि है उसकी, दस नंबर राशि हो गई उसकी।
जी। हम्म। हाँ जी।
तो जब नौ नंबर राशि में शनि आएगा तब होगा, जब दस में आएगा शनि तब रहेगा, और जब ग्यारह में रहेगा तब रहेगा।
हम्म। जी।
तो उसकी साढ़ेसाती चल रही है लास्ट भैया,
हाँ, उसकी ढैया लास्ट चल रही है।
लास्ट चल रही है।
जी।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको साढ़े साती देखनी है।
यही यही कंफ्यूजन हो जाता है कि हम एग्जैक्ट ये अब कौन सा ग्रह चल रहा है या किसकी वो चल रही है दशा।
मैंने वही बताया ना कि जब भी आपको कौन सा ग्रह किस राशि में चल रहा है, आप कुछ भी नहीं करें, आप रोज एक कुंडली बना लें किसी भी समय की,
हम्म।
कुंडली बना लें और उस समय देखें कौन सा ग्रह किस राशि में है, वो नोट कर लें अपने पेपर पे।
जी। हम्म हम्म।
चंद्रमा तो हर सवा दो दिन में चेंज करता है, इसलिए उसकी तो कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म हम्म,
सूर्य वगैरह हुए, बुध वगैरह हुए, शुक्र वगैरह हुए, वो तीस दिन एक राशि में रहते हैं, तो तीस दिन तक आपको कोई दोबारा देखने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
अगर आपने आज कुंडली बना ली कोई अभी के समय की एकदम ही, और आपने देखा कि कौन सी ग्रह कौन सी राशि में है, तो शनि देख लिया आपने कुंभ राशि में है, तो शनि का आपको मालूम है ढाई साल तक कुंभ राशि में रहेगा, तो देखने की जरूरत नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आसपास दो तीन ग्रहों का याद कर लीजिए, मोटे मोटे ग्रह जो हैं आपके, शनि है, बृहस्पति है, किस राशि में है,
हम्म। हम्म।
ये दो तीन ग्रह का याद कर लीजिए, बड़े याद रहेंगे आराम से। और छह महीने साल भर तक आपको दोबारा देखने की जरूरत नहीं है इनको, कि छह महीने साल भर तो रहते ही हैं इसके अंदर ये।
जी।
तो ये इसमें होता है। अब शनि की साढ़े साती में जो शुरू के ढाई साल होते हैं उनमें नेत्रों की समस्या रहती है, आर्थिक कष्ट रहता है, व्यक्ति तनावग्रस्त रहता है, बनते काम में थोड़ा विघ्न पड़ता है, माता पिता को कष्ट हो सकता है, ये समस्याएं हो सकती है शुरू की ढाई साल में, जब शनि साढ़े साती स्टार्ट होती है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
जब शनि की साढ़े साती मिडिल की होती है, यानी जिस राशि में चंद्रमा है वहीं शनि आ गया, तो पेट का संबंधी रोग हो जाते हैं, शारीरिक सामर्थ्य में कमी हो जाती है, कोई तनाव बन जाता है, आदमी को अपनी योग्यता पे शक होने लगता है, टेंशन, उसको अननेसेसरी टेंशन रहने लगती है, इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी। हम्म। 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 हम्म,
और जो जाति भी ढैया होती है, जाता हुआ शनि है साढ़े साती में, उसमें दर्द पैरों पे आ जाता है इंसान के, वाद विवाद की संभावना रहती है, उसको थोड़ा उस वक्त ऑफिस के अंदर भी या बाकी जगह भी बड़ा संभल के चलना चाहिए, उसका थोड़ा वाद विवाद हो सकता है, अपने घर में भी हो सकता है, ऑफिस के अंदर भी हो सकता है।
हाँ जी। हम्म। हम्म।
अपने भी उसको पराये लगने लगते हैं, लगता है कि यार कोई अच्छी शिक्षा नहीं दे रहे, बात बन नहीं रही है कुछ, पैसा टिकता नहीं है, थोड़ा पैसे की वो हो जाती है, आता है जाता है, आता है जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं एंड के ढाई सालों में, बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी। जी।
ठीक है, तो और अगर शनि आपका त्रिकोण का स्वामी है या चंद्रमा आपका त्रिकोण का स्वामी है कुंडली में, तो उस केस में ये प्रॉब्लम की इंटेंसिटी घट जाती है।
जी। हम्म। ओके। ठीक।
ये मैंने कुछ ग्रहों का बना दिया है, ये आप अपने पास रखना तो आपको
जी। हम्म।
पता रहेगा कि किस ग्रह की कौन सी फेस नेगेटिव होती है लगन के लिए।
जी।
जिनकी राशि मेष है उनके लिए सेकंड फेज जो होता है वो थोड़ा नेगेटिव होता है।
हाँ जी। हम्म।
जिनकी राशि वृषभ है, वृषभ राशि मतलब क्या हुआ, जहां चंद्रमा बैठा है,
जी।
उनके लिए फर्स्ट साढ़े ढाई साल जो होते हैं वो थोड़े नेगेटिव ज्यादा होते हैं।
हम्म।
जिनकी राशि मिथुन है उनके लिए लास्ट ढाई साल नेगेटिव ज्यादा होते हैं।
जी।
तो इस तरीके से आप इनको नोट करके रख सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि शनि की दृष्टि कहाँ पड़ रही है, सब कुछ होता है तो उससे आपको मालूम चल जाएगा।
जी।
लेकिन आप इनको नोट करके रखिए तो आप किसी को बता सकते हैं।
हम्म, जी।
ठीक है, तो ये मोटा मोटा इंपॉर्टेंट है।
जी।
और अगर किसी की तुला राशि है तो लास्ट फेज, किसी की मीन राशि है तो लास्ट फेज शनि का साढ़े साती का जो होता है वो थोड़ा सा नेगेटिव होता है।
हम्म।
तो आप जैसे आपके बेटे की धनु राशि बता रही थी आप, मकर, मकर, मकर,
जी। नहीं, धनु लगन है, मकर राशि। हम्म।
तो उसका जो फर्स्ट फेज रहा होगा वो थोड़ा नेगेटिव रहा होगा, अब इतने नेगेटिव वाले नहीं है।
हाँ जी।
ठीक है, तो ये आपको इसमें ध्यान देना है।
जी। जी।
अब हम आते हैं मूर्ति निर्णय। मूर्ति निर्णय बहुत एक अच्छा है, साढ़े साती हम लोगों ने देखी, इसके बाद आता है मूर्ति निर्णय कि मूर्ति निर्णय हम लोग कैसे देखते हैं।
जी।
चार प्रकार की मूर्तियां होती है,
जी।
ये भी हम लोगों को देखना होता है। सोने की मूर्ति, चांदी की मूर्ति, पीतल की मूर्ति या लोहे की मूर्ति, तांबे की मूर्ति या लोहे की मूर्ति, ये चार मूर्ति होती है।
हम्म। जी, हम्म।
जैसे ओलंपिक के मेडल होते हैं, इसी प्रकार से चार।
ये मूर्ति जो हम अ, जैसे कहते हैं कि बच्चा बच्चे ने जन्म लिया तो पाया जो कहते हैं उसका पाँव।
वो पाया अलग होता है, ये मूर्ति अलग होती है, मैं आपको बताऊंगा अभी।
अच्छा।
ये मूर्ति क्या होती है, पाया अलग होता है।
जी।
पाया मैं आपको चलो नेक्स्ट क्लास में बता देंगे पाया क्या चीज है आपको।
हम्म। ठीक है।
बाकी मूर्ति एक अलग चीज है। मूर्ति में क्या है, किसी ग्रह के नई राशि में प्रवेश के समय
हम्म।
आप क्या करिए कि कभी भी
जी।
ये नोट कर लीजिए कि आज के दिन चंद्रमा किस राशि में है, ये नोट कर लीजिए
हम्म।
कुंडली देख के कि आज के दिन चंद्रमा किस राशि में है,
ठीक। जी।
वो आपने नोट कर लिया।
हाँ जी।
अब आपने ये देखा कि जिस समय कोई ग्रह नई राशि में प्रवेश करता है, देखिए कभी भी कोई ग्रह, सूर्य है वो किसी राशि में है, एक महीने बाद दूसरी राशि में जाएगा,
हम्म। हम्म। जी। जी।
उस राशि से एक महीने बाद फिर तीसरी राशि में जाएगा।
हाँ जी।
तो हर ग्रह राशि चेंज करता है,
हम्म।
उसका निश्चित समय है। मंगल का 45 दिन है, शुक्र का 30 दिन है, बुध का 30 दिन है, शनि का 2.5 साल है।
हम्म। हम्म।
तो हर राशि, हर ग्रह का एक टाइमिंग है, वो उतने समय के बाद राशि चेंज करते हैं।
हम्म, जी। हम्म।
तो किसी ग्रह के राशि चेंज करने से आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, मूर्ति वो बताती है
हम्म। अच्छा।
कि जब ग्रह राशि चेंज कर रहा है, जैसे मान लिया शनि जो है अभी तो चल रहा है कुंभ राशि में है शनि, कल को शनि मीन राशि में जाएगा, उस वक्त आप देखिए कि जिस दिन वो मीन राशि में जा रहा है
हम्म। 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 जी।
तो शनि का गोचर मीन राशि में आपके लिए शुभ रहेगा या आपके लिए गलत रहेगा, शुभ रहेगा।
हम्म।
वो शनि का ही नहीं, आप किसी भी ग्रह का देख सकते हैं, चाहे सूर्य हो, चंद्र, मंगल हो, बुध हो, बृहस्पति हो या शनि।
हम्म।
तो किसी भी ग्रह का जब भी नई राशि में प्रवेश होता है
जी।
उस समय आपको क्या करना है, उस समय आपको ये देखना है कि उस समय गोचर का चंद्रमा जो है जन्मकालीन चंद्रमा से किस भाव में है।
हम्म। हम्म।
आपको समझ आया ये? दिमाग लगाइए इसके ऊपर थोड़ा सा।
गोचर के चंद्रमा से
किसी ग्रह का जब भी कोई ग्रह नई राशि में प्रवेश करता है, मान लिया सूरज है, सूर्य है, सूर्य आज दो नंबर राशि में है मान लो आप, अब वो तीन नंबर राशि में जाता है जिस दिन, तो आपने नोट कर लिया कि तीन नंबर राशि में ये चौदह तारीख को जाएगा,
हम्म। हम्म। जी। हाँ जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है।
ठीक है।
अब आपने नोट कर लिया। अब उसके बाद देखा आपने कि चंद्रमा आपका जिस दिन वो राशि चेंज कर रहा है, चंद्रमा गोचर में किस राशि में है।
हम्म।
चंद्रमा कुंडली में देख लिया कि भाई आज ही कुंडली बनाते हैं उस वक्त की, तो देखो चंद्रमा किस राशि में है, वो आपने नोट कर लिया कि गोचर का चंद्रमा जो है वो कहां पर बैठा है, किस राशि में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर आपने देखा लगन कुंडली में चंद्रमा किस राशि में है आपका,
हम्म।
और तो लगन कुंडली में जिस राशि में है उससे गोचर का चंद्रमा जिस राशि में हो
हम्म।
वो भाव देखना है आपने। तो इसमें इन्होंने यही कहा है कि कोई ग्रह अगर नई राशि में प्रवेश करता है उस समय गोचर का चंद्रमा जन्मकालीन चंद्रमा से अगर पहले छठे या ग्यारहवें भाव में है तो स्वर्ण मूर्ति, दूसरे पांचवें नवे भाव में है तो रजत मूर्ति, तीसरे सातवें दसवें भाव में है तो ताम्र मूर्ति, चौथे आठवें या बारहवें भाव में है तो लौह मूर्ति।
हम्म। हम्म, हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है।
स्वर्ण मूर्ति अगर आपकी आ गई तो आपके लिए श्रेष्ठ है समय वो।
हम्म। जी।
चांदी की मूर्ति आपके लिए आती है तो आपके लिए समय वो उत्तम है, अच्छा समय है।
हम्म।
पीतल की मूर्ति, तांबे की मूर्ति आती है तो वो समय आपके लिए मध्यम है। और अगर लोहे की मूर्ति आती है वो समय आपके लिए थोड़ा कष्ट वाला है।
हम्म।
तो हर ग्रह का आप देख सकते हैं कि हर ग्रह जब भी राशि चेंज करे
हम्म।
उस दिन चंद्रमा किस राशि में है वो नोट कर लीजिए,
हम्म। हम्म।
और जन्म कुंडली में चंद्रमा किस राशि में है वो नोट कर लीजिए।
हम्म।
वो तो आपको मालूम ही है।
गोचर और लगन दोनों का कंपैरिजन करके फिर देखना है कि कौन सी।
देखो कौन से भाव में है, बस वो पहले भाव में है, छठे में है, ग्यारहवें में है, दूसरे पांचवें नौवें में। चंद्रमा का देखना है खाली आपको, गोचर का और लगन का।
जी। जी। तो उससे हमें श्रेष्ठ समय का पता चल जाएगा कि अभी का समय ठीक है कि नहीं।
हाँ, कि भाई ये जो ग्रह की राशि चेंज हुई है, ये समय हमारे लिए अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा।
हम्म।
अगर स्वर्ण मूर्ति आपको मिल जाती है तो आप कह सकते हो कि भाई ये ग्रह ने जो राशि चेंज करी है, हर ग्रह जब राशि चेंज करता है तो उसको संक्रांति बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये ग्रह की संक्रांति जो है ये हमारे लिए फायदेमंद है। सूर्य राशि चेंज कर रहा है तो ये मेरे लिए अच्छा है क्योंकि मुझे उस वक्त स्वर्ण मूर्ति मिल रही है।
हाँ।
तो आपको ये चेक करना है। तो ये छोटी सी चीजें हैं, इनको मैं मतलब मैंने आपको बता दिया है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल ये नहीं होती, साढ़े सात ही तो इस्तेमाल होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मूर्ति निर्णय आप थोड़ा अपने आप में लगा सकते हैं क्योंकि सूर्य है, शुक्र है, बुध है, ये हर महीने चेंज करते हैं अपनी राशि को।
हम्म,
तो एटलीस्ट इन ग्रहों के लिए जो ग्रह हर महीने चेंज करते हैं, एक बार देख लेना चाहिए कि भाई आपका महीना कैसा रहेगा, मोटा मोटा।
ठीक है। हम्म। हाँ हाँ। सर इसकी ना एक बार प्रैक्टिस के लिए जरूर मैं कहूँगी आपको कि अ, ये जो ग्रह है और ये गोचर का है ना, थोड़ी सी प्रैक्टिस के लिए और थोड़ा करवाएँ।
नहीं, मैं आपको अभी बता देता हूँ।
हम्म। क्योंकि अभी जैसे आपने बताया कि गोचर में देखो कि चंद्रमा कहाँ है तो उससे साढ़े सती और उसका अंदाजा हो जाएगा।
हाँ, मैं आपको बताता हूँ अभी, देखिए।
बाकी सूर्य वगैरह हम कैसे निकाल पाएंगे वो भी अ,
देखिए मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ अभी। ये देखिए, ये आपको नजर आ रहा है?
जी सर।
हाँ, मैं आपको कुंडली दिखाता हूँ। जैसे ये कुंडली है, ठीक है, देखिए आप इस कुंडली में चंद्रमा किस राशि में है?
हम्म। हम्म।
जन्म का समय चंद्रमा जो है
चंद्रमा एक नंबर।
एक नंबर मेष राशि में है।
मेष। जी।
तो साढ़े साती कब स्टार्ट होगी इसकी? जब शनि बारह नंबर राशि में आएगा, ठीक है, एक में रहेगा और दो में रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ढाई साल, यहाँ ढाई साल और यहाँ ढाई साल, तो साढ़े साती तो क्लियर है।
और हाँ। जी। हम्म। ठीक है। हम्म।
अच्छा, अब क्या है कि आपका मंगल जो है, ये देखिए मंगल सोलह डिग्री का है, या आप सूर्य लगाओ, सूर्य आज आपका कौन सी सूर्य आपका देखिए गोचर में, ये गोचर रा, राशि है आपकी, ये गोचर कुंडली है, ये मतलब आज के दिन की।
जी। हम्म। सूर्य मीन राशि में।
सूर्य आपका मीन राशि है, ये आज के दिन की कुंडली है। जिस दिन सूर्य आपका यहां जाएगा नंबर एक राशि में,
जी।
उस दिन आपको क्या नोट करना होगा?
चंद्रमा।
चंद्रमा, कि ये चंद्रमा जो है, मान लो कि सूर्य आज क्या तारीख है, आज
गोचर का।
अठारह तारीख है ना?
हाँ जी।
हाँ, तो हम ये ले लेते हैं मोटा मोटा कि जैसे इसी की ले लेते हैं, ये जन्म कुंडली बनी हुई है, इसमें चंद्रमा कहाँ है ये नोट कर लीजिए जन्म के समय।
हाँ जी। चंद्रमा मीन राशि में।
नहीं, कुंडली, जन्म कुंडली में,
हाँ सॉरी, हाँ मेष राशि में।
जन्म कुंडली में मेष राशि में है चंद्रमा, ठीक है।
हाँ जी।
अच्छा, अब आइए, अब हम देखते हैं कि अगर सूर्य राशि चेंज करता है, सूर्य राशि चेंज करता है हर महीने की पंद्रह, चौदह पंद्रह तारीख में, तो चौदह पंद्रह मार्च अब है, तो अप्रैल के अंदर ये दो नंबर राशि में आएगा, क्योंकि अभी बारह में है तो एक में आएगा।
अच्छा। हम्म।
देखो एक में देखते हैं हम, चौदह पंद्रह अप्रैल की कुंडली बनाते हैं, न्यू से पंद्रह अप्रैल की बनाते हैं, फिफ्टींथ जीरो फोर दो हजार चौबीस सुबह की रख लेते हैं इससे। तो सूर्य कौन सी राशि में आ गया? एक नंबर में आ गया, ठीक है। आप लोग सुन रहे हैं?
जी सर।
जी सर।
हाँ हाँ हाँ, बोल बोलते रहिए भाई।
हाँ हाँ जी।
हाँ, सूर्य एक नंबर राशि में आ गया, यानी पंद्रह अप्रैल को जो अभी एक महीने बाद आने वाली है, उसको सूर्य एक नंबर राशि में आ जाएगा।
हाँ।
अभी बारह में चल रहा है सूर्य, ये तो हमें मालूम ही है,
हाँ जी।
ये तो हमने देख लिया था। ये आज के दिन की कुंडली है नीचे जो लगी हुई है, सूर्य बारह नंबर राशि में है, लेकिन आज से एक महीने बाद सूर्य किस राशि में आ जाएगा?
हाँ जी।
एक नंबर राशि में आ जाएगा।
मेष में।
तो हमको ये देखना है कि जब सूर्य एक नंबर राशि में आएगा,
जी।
राशि चेंज करेगा, तो चंद्रमा किस राशि में है?
तीन।
तीन में है, ठीक है।
मिथुन।
और जन्म के समय कहाँ था?
जन्म के समय था अ, चंद्रमा तीन में ही था।
नहीं,
नहीं नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, मेष में था सर, एक नंबर में।
मेष में था, ठीक है, मेष में था।
एक में था सर।
तो मेष से कितनी दूर आ गया चंद्रमा?
हम्म।
एक दो तीन, तीन नंबर पर आ गया।
हाँ जी।
तो मैंने वही बताया कि स्वर्ण मूर्ति मिल गई इसे, क्योंकि अगर जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर का चंद्रमा अगर पहले तीसरे या छठे उसमें है तो स्वर्ण मूर्ति मिल जाती है।
हम्म।
तो
तो इसका मतलब जो अभी टाइम चल रहा है वो इसका सही चल रहा है।
इसका सही है ये वाला महीना, पंद्रह अप्रैल के महीना इसका सही रहेगा।
ओके।
ये हम लोगों ने इस तरीके से इसको देखना होता है, ठीक है। अच्छा,
जी सर।
जैसे ये कुंडली है, इसमें शनि कौन सी राशि में है? ओ सॉरी, चंद्रमा
हाँ ये मकर में।
मकर में। क्या इनकी साढ़ेसाती चल रही है?
मकर नहीं। नहीं सर, क्योंकि वो तो अभी ग्यारह नंबर।
सोच लो, सोच लो, सोच लो।
चंद्रमा से चल रही है सर, उतरती हुई।
उतरती हुई साढ़ेसाती है,
उतरती हुई, हाँ ग्यारह नंबर में। ठीक है।
चार नंबर में है ना, यहां से स्टार्ट हुई होगी, यहाँ पे ढाई साल खत्म हुए, अब यहाँ उतरती हुई है।
हाँ जी। जी। जी।
ये आपको ध्यान रखना है। इसमें देखिए चंद्रमा कौन सी राशि में है, दो नंबर राशि में।
जी।
साढ़े साती चल रही है इनकी? नहीं चल रही। अब आप, क्योंकि शनि अभी ग्यारह नंबर राशि में है, तो आपको यहां नहीं देखना है शनि, शनि आपको गोचर में देखना है कि शनि कहाँ है। शनि ग्यारह नंबर राशि में, आज के दिन जो कुंडली है,
अच्छा, साढ़े सती के लिए गोचर में देखेंगे।
गोचर में शनि देखना है आपको,
ठीक।
ठीक है। चलिए, सो नाइस।
ठीक।
तो अब यहां तक बताइए, आप कोई चीज समझ में नहीं अगर आपको आई हो तो मैं बता देता हूँ, फिर नेक्स्ट क्लास में आपको हम लोग पाया बता दूंगा और कुंडली की प्रैक्टिस करेंगे आप खाली।
जय कृष्ण।
जय श्री कृष्ण।